नमस्कार दोस्तों मैं धर्वेन वर्मा उनलाइन इस्टेडिव डीके में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूँ आज हम बात करने वाले हैं यहाँ पर निपून भारत के बारे में किसके बारे हम बात करेंगे हम यहाँ पर निपून भारत के बारे में यह एक ऐसा टोपिक है, जो हर सब्जेक्ट में पूछा जाता है, आपके सिटेट एक्जाम में है, चाहे आप बाल विकास ले लिजे, इंग्लिस ले लिजे, हिंदी ले लिजे, गणित तक में पूछा गया है, संसिक्रत के जो प्रस्न आते हैं, उसमें भी निपून भारत से प्रस्न पूछा गया है, तो यह टोपिक काफी महतपून है, आपके सिटेट की एक्जाम की दस्टी से, तो उसी को ध्यान में रखते हुए, यहाँ पर आपको पहले समझाए जाएगा, उसके बाद प्रस्न रखे गए हैं, उसके बाद जो आपके प्रिवियस यह और पेप से ओनलाइन इस्टेटी भी डिके को डाउनलोड नहीं किया, तो डाउनलोड कर लिजेगा, काफी इंपोर्टेंट जानकर इसमें दी गई है, सभी को रेटिंग जरूर देना है, यहाँ पर सारी चीज़े आपको 29 रुपे मिल रही है, यहाँ पर सारी चीज़े आपको 29 आपते कर सकते हैं, तो तीस टेस्ट है, लगा लिजेगा, साथ में रामबान पीडियाप भी आपको 29 रुपे मिल रही है, जिसमें थियोरी मिलेगी, 800 MCQs मिलेंगे, जो और इसमें जो थियोरी और MCQs है, उसकी रिकोर्डेट वीडियो आपको मिलने वाली है, साथ में उनल दाउनलोड यरू किजेगा, और रेटिंग जरू देदीजेगा, सुरुआ करते हैं, सुरुआत करने से पहले यहां पर देखे, निपून भारत मिलेशन का यहां पर चित्र बना हुआ है, यह भी आप देख सकते हैं, साथ में सबसे पहले हम देखेंगे, निपून भारत की जो फूल फूम है, जो आपकी 2023 में जो एक्जाम हुईती, 2022-2022 में आपकी सीटेट की ऑनलाइन, उसमें यह प्रस्म पूछा गया था, कि निपून का फूल फूम क्या है, ना, तो निपून का फूल फूम आपको पता होना चाहिए, कि A, N, I, P, U, N, इस से क्या बनता आपक नेशनल, क्या बनता है, N से नेशनल है, और I से क्या बनता है, तो initiative for बनता है, क्या बनता है, initiative for बनता है, P से क्या बनता आपका, तो proficiency in reading with, क्या बनता है, proficiency in reading with, यह P से बनता है, U से क्या बनता है, understanding end क्या बनता है understanding end है यह याद रखेगा यह आगे पूछा जा सकता है एक number आपका पक्का हो जाएगा यहाँ पर यानि कि सभी विशे में एक एक number के पूछी जाएंगे तो आपके 5 subject है तो 5 number आपके पक्के हो जाएंगे यह topic आपने clear कर लिया देख लिया और इन प्रशनों को लगा लिया तो है न और एन से क्या होगा आपका numeracy तो याद रखेगा national initiative for proficiency in reading with understanding and numeracy यह आपका निपून का full form होता है न इसके इसके पहले हम इसको समझेंगे उसके बाद इनके प्रशनों को लगाएंगे न तो पहले गाधा सबसर पहले बात करें किसकी शुरुवात कब होई थी पूछा गया है आपके एक्जाम में है न तो निपून भारत योजना की शुरूआत ही वह पांच जुलाई 2021 को हुई थी आपकी निपून भारत योजना की शुरुवात yaad रिखेगा सन किसके द्वारा इसकी सुरुवात की गए थी किसको सरे जाता है तो यह सरे जाता है आपका पूर्व जो सिक्षा मंत्री स्री रमेश पोकरियाल निसंक इनके द्वारा है नाम याद रख लिजेगा पूर्व सिक्षा मंत्री स्री रमेश पोकरियाल निसंक इसी मे से प्रशन रखे है, टोटल मैंने 24 प्रशन रखे है, जिसके hunt को देना है, जिसमें जो previous paper प्रशन में बिज जो प्रशन पूछे गए आपके निपून भारत के, ओ भी मैंने प्रशन रखे हैं, तो इनि में से पूछा गया है, जो मैं आपको बता रहा हुँ तो दियान दीजेगा, इस मिसन के माध्यम से कक्षा 3 से कक्षा 6 के चात्रों में आदार्बुद साक्षाता और संख्यनात्मक्ता का ग्यान प्रदान किया जाएगा, जिससे उनकी बुनियादी सिक्षा मजबूत हो, देखें यहाँ पर दियान दीजेगा कक्षा 3 से 6, जो संख्यनात्मक्ता का ग्यान है, जो बच्चा इससे पहले नहीं कर पता था, वो सारी चीजे यहाँ पर इंक्लूट की गई है, तो इनको प्रदान किया जाएगा, जिससे कि जो उनकी बुनियादी सिक्षा है, उसको क्या करा जाए, मजबूत करा जाए, उससे क्या होगा, अब इसमें एक और निकल कर आता है, एफ एलेन, क्या निकल कर आता है, एफ एलेन, इसका भी फूल फोम पूछा जा सकता है, तो एफ एलेन का फूल फोम क्या होता है, उसके बाद इसके बार हम बताएंगे, क्योंकि यहाँ पर एक नाम आया था, साक्षरता और संख्यनात् मक्ता को क्या का जाता है फाउंडेशनल फाउंडेशनल लिटरेसी एंड नुमेरेसी है ना यह इसका इंग्लिश नाम याने की पूरा नाम है और इसको हिंदी मिका कहते हैं बुनियादी साक्षर्ता और संख्यनात्मक्ता याद रखेगा फूल फूम भी आगे आपसे पूछा जा सकता है तो इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए चलिए अब बात करते हैं कि जिसके बारे में हम बात करें कि बुनियादी साक्षर्ता और संख्यनात्मक्ता होती क्या है इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए तो क्या ह इसमें कच्छा 3 से 6 तक साक्षरता बनाना है क्या है कच्छा 3 से 6 तक क्या बनाना है साक्षर बनाना है और साक्षर होने का रथ क्या है कि बच्चों को वो योगता हासिल हो जिसके जरिये चात्र पढ़ने लिखने में बोलने में व्याख्या करने में सक्षम होना चात्र दिखे रहा है उसको समझ सकें यहां पर यहां पर योग्जिता हांसिल रोनी चाहिए कछ तीन से छैत्र बनाना है बुणियाधी साक्षर्टा और संख्यनात्मक्ता का अर्त स्कृषच्र सायल सहरे। विशेश रूप सा आप से पूछा जाए तो बच्चों को great 3 तक प्राप्त करना होगा कितने great 3 नैने कि शुरू के जो 5 साल है NEP आपने पड़ी होगी मैंने एक वीडियो बनाया था वो देख लिजेगा नहीं देखा हो तो NEP 2020 उसमें 5 प्लस 3 प्लस 3 प्लस 4 का जो फॉर्मूला है उसको यूज किया गया पहले 10 प्लस 2 का था अब 4 भागों में उसे बाड़ दिया गया है तो जो पहला भागे 5 में उसमें कक्छा 3 तक great 3 का मतलब यहाँ पर क्या है कक्छा 3 का है ना 3 तक प्राप्त करना चाहिए बुनियादी साक्षरता और संखनात्मक्ता खग्यान विशेस रूप से जो बच्चा है याने कि जो बच्चा है वो पढ़ना लिखना सीख जाए बोलना सीख जाए जो उसने लिखा है उसको समझना वो सीख जाए ना और जोड घटा जो मेत्स में होता जो गणियत में होता है उनको सीख जाए कब तक विशेस रूप से बच्चा सीखने के लिए उसको समय दिया गया है और जो टीचर से है उनको मेहनत करने होगी कच्चा 3 तक है तो उसमें ये बच्चा सारी चीजे सीख सकता है उसको सिखाना ही चाहिए तो यहाँ पर बात की जाए तो ग्रेट 3 तक है विशेस रूप से ये आपको धियान रखना है आगे बात करें निपून मिसन के तहट कच्चा 3-6 पढ़ने वाले बच्चों को वर्स 2026-27 याद रखेगा यहाँ पर जो रेड रेड में ने किया है और सारे इंपोर्टेंट हैं इसी समरीद प्रशने पूछ जाएंगे और यह काफी इंपोर्टेंट है तो याद रखेगा 3-6 वर्स पढ़ने वाले बच्चों को वर्स 2026-27 तक बुनियादी साक्षर्ता और संखनात्मक्ता में निपून बनाना है कब तक पूछा जाता है कि बुनियादी साक्षर्ता और संखनात्मक्ता में जो निपून है वो कब तक बनाना है तो 2026-27 तक बनाना है यह आपको याद रखना है अब एक और यहाँ पर ध्यान दिजेगा कि केंद सरकार द्वारा योजना को कितने भागों में विवाज़त किया गया है तो 17 भागो में विवाज़त किया गया है यह IMPORTENT याद रखीगा 17 भाग है ना आगे बात करें तो इस मिष्ण को देश के सभी राज्यों और केंदरसासित प्रदिशों में लागू किया गया है सभी राज्यों में, कितने राज्ये हैं? 28 राज्ये हैं, कितने हैं? 28 केंदर सासित प्रदेश कितने हैं, आपको साथ सभी को पता है, तो इन सभी राज्यों में इसे लागू कर दिया गया है, और इसके लिए राज्यों और केंदर सासित प्रदेशों में 5 इस्तरी तंत्र, य आपको क्रम में याद रखना है, पहला नंबर है, यह दूसरा नंबर है, तीसरा है, चोथा है, और पांचवा है, क्रम में भी आपसे पूछा जा सकता है, पांच इस्तर के बारे में, तो पहले नंबर पर राश्टी इस्तर, राज्य इस्तर पर, फिर जिला इस्तर पर, फिर इसकोल इस्तर पर है ना इसका क्या किया जाएगा संचालन किया जाएगा ये पांच इस्तर आपको जाद होने चाहिए वो भी क्रम में और इस योजना का संचालन किसके द्वारा किया गया है ये भी इंपोटेंटे ध्यान दीजेगा तो इसका जो संचालन है वो सिक्षा मंतर यहाँ पर देखे अभी कक्षा के बारे में बात की जा रहे थी, अब यहाँ पर क्या किया गया है, तीन से नो वर्स, यह important ध्यान दीजेगा, कक्षा 6, कक्षा 6 में बच्चा कितने साल का हो जाएगा, 9 साल का हो जाएगा, क्योंकि 3 साल का बच्चा होगा, तब उसे इस्कुल में बिठाए जाएगा, और इस्कुल से पहले किस में बिठाए जाएगा, आंगनवारी जो होती है, आपके जो आंगनवारी होती है, उसमें 3 साल बिठाए जाएगे, तो यह याद रखेगा, 3 से 9, कक्षा 3 से 6 होगी, और वर्स में पूछे तो आप से 3 से 9 होगी, और इसम बुनियादी सिक्षा प्रदान की जाएगी NEP 2020 के according जो पहला पार्ट है जो पहला भागे 5 वर्स उसमें ये सारी जानकरी दी गई है न तो ये याद रिखेगा आगे हम बात करें क्योंकि 3 से 9 आप देखेंगे तो कितने साल होंगे 4, 5, 6, 7, 8, 9 है न तो यहाँ पर जो बात की जारी हूँ 5 साल के अंदर बात की जारी कक्षच 6 तक अब बात करेंगे कि इस मिसन के अंतरगत वर्स दोजाच 26 तक का लक्ष रखा गया है यहाँ पर देखें लक्ष के बारे में आपको बता चुका हूँ कब तक रखा गया है दोजाच हब्विस अइस इसके अंतरगत pre-school देखे pre-school क्या होते हैं जो कक्छा एक जो है कक्छा एक से पहले जो नरसरी हो गया LKG UKG हो गया यहने कि 3 साल तक यह रहेंगे आपके pre-school first रहेगा pre-school 2 रहेगा pre-school 3 रहेगा जिसमें बाल वाटिगा और जो आपके आंगनवाडी वगरा है उसमें इनकी पढ़ाई होगी है ना कक्छा एक से पहले के जो पढ़ाई होगी उससे pre-school कहा जाएगा जैसे कि आपका नरसरी हो गया है ना LKG UKG हो गया 3 क्लास है है ना उसको क्या कहा जाएगा pre-school first pre-school second pre-school third याद रखेगा ये important है grade 1, grade 2, grade 3 किसे कहा जाएगा इसको कक्छा क्लास के सकते हैं कक्छा 1, कक्छा 2, कक्छा 3 है ना ये कक्छा हैं आपकी होगी इन चात्रों को इन कक्छाओं के दोरान भासा और गनित का बहतर ग्यान दिये जाए रहे तो भासा का यानि कि बच्चा जो लिख रहा है जो बोल रहा है उसको समझ सके गनित का बहतर ग्यान यानि कि जो गनित के वो सवाल कर रहा जोड घटाव वगरा है ना गिंती पहाड़े वगरा जो है वँभआ अच्छे सा याद कर सके उनको समझ सके तो यह सारी चीजे आपकी कछ्छा तीन तक चलेगी आगे बात करें भारत निपून योजना की निगरानी देखे important है पूछा जाएगा आप से कि भारत निपून योजना की निगराने किस agency के द्वारा रखी गई है तो nodal agency याद रखे गा important है कूंसी agency nodal agency और school model कितने महीने का रखा गया है ये भी important है तो कितने महीने का रखा गया है तीन महीने का ये जितने भी मैंने यहाँ पर आपके लिए रखे हैं वो आपको याद करना आती है आवशक है काफी important है इससे संब्दी थी आपके सीटेट exam में प्रस में पूछी जाएंगे आगे हम बात करें school model के दवारा बच्चों को pre-school सिक्षा में मदद मिलेगी यहाँ पर जो school model है तीन महीने का इसमें किसको मदद मिलेगी यह पूछा जाए तो आपको पता होना चाहिए बच्चों को pre-school सिक्षा में मदद मिलेगी अब यहाँ पर देखे इसमें एक और यह जो अपना निपून भारत है यह बहुत यहसा नहीं है कि मैंने यहाँ पर दो तीन पेच में आपको बता दिया और आपका निपून भारत समाप्त हो गया सिटेट लेवल में जो पूछा जाएगा उसी को रखा गया बाकिशी जो को उसमें नहीं रखा गया है निपून भारत में एक और चीज आती है निपून भारत के अंतरगर निपून भारत में जो निपून भारत में जो निपून भारत में आपको पता होना चाहिए क्योंकि फूल फूम आजकल सीटेट एकजाम में ज़्यादा पूछे गए है तो एक साथ दो प्रशन आपके फूल फूम पूछे जा सकते हैं तो ये भी आपको धियान में रखना है चलिए अब बात करते हैं प्रशनों के बारे में देखिए आप समझ गए निपून भारत किसे केते उसका उद्धिश क्या है ये सारी चीजें की जानकारी में आखू दे चुका हूँ जो मैंने बताया है उसी में से प्रशन पूछे गए हैं तो यहां पर समझाने की मुझे नहीं लगता है क्या आउशकता है प्रशन पढ़ूँगा चार विकल पढ़ूँगा आपसे आंसर पूछूँगा कमेंटस के माद्यम से हर एक प्रशन का आपको आंसर देना है पहला प्रशन आपका कि भारत निपून योजना को लागू कब किया गया था यहाँ पर लागू लिखा हुआ है इसे लागू कब किया गया था 5 जुलाई 2022, 5 जुलाई 2021, 15 जुन 2022, 10 माई 2021 पांच सेकंड का समय है जल्दी से आंसर दीजिए कमेंटस के माद्यम से देखिए यहाँ पर भारत निपून योजना के बारे मैंने बताया था, क्या बताया था मैंने आपको 5 जुलाई 2021, कब इसको लागू किया गया था 5 जुलाई 2021, कमेंटस के माद्यम से आंसर दीजिएगा, आपका आकलन कर सकते हैं, देखिए न, आपको डरना नहीं, गलत भी दे, कोई बात नहीं है, लेकिन आंसर आपको सभी को देना है दूसरा प्रशने आपका, भारत निपून योजना को किस्ने लागू किया है, देखिए इसके बारे में भी आपको बता चुका हूँ, किसके दुआरा लागू किया गया है क्या प्रधान मंत्री नरण मूदी मैंने बताया था नहीं बताया था क्या केंदरी रक्षा मंत्री राइना सिंग बताया था नहीं बताया था आदितिनाथ योगी जो हमारे मुख्य मंत्री जी है यूपी के उनके बारे में बताया था नहीं बताया था तो C वाला विकल्प आपका correct होगा यदि मैं जल्दी आपको आंसर बता रहा हूँ तो आप वीडियो को push कर लिजेगा, रोक लिजेगा उसके बाद आंसर आपको कमेंट से के माध्यम से देना है, कोपी में भी लिख सकते हैं, इसा जरूरी नहीं है तीसरा विकल्प आपका कि जुलाई 2021 में सुरू की गए निपून भारत कारिकरम के संबंद में सही उत्तर को चुनिये, 2021 में जो आपके निपून भारत कारिकरम के संबंद में आपको सही विकल्प चुनना है देखिए आपर विकल्प को दियान से पढ़ना है उसके बाद आपको आंसर देना है 5 से 9 वर्स के आयू वर्गे के बच्चों को सीखने की जरूरत को पूरा करना है तो 5 से नहीं 3 से 9 कितना? 3 से 9 वर्स के आयू वर्गे के बच्चों को बच्चों की सीखने की जरूरत को पूरा करना है तो पहला वाला विकल्प तो आपका बिल्कुल गलत हो गया दूसरे नमबर पर आता है निपून का अर्थ नेशनल एनेशियेटीव फोर प्रोफिशेंसी इन रेडिंग विद अंडरिस्टेंडिंग एन नूमेरिसी है तो यहाँ पर भी वाले विकल्प को छोड़ देते तीसरे विकल्प पर चलते इसे ग्रह मंतराले द्वारा जारी किया गया है तो इसे ग्रह मंतराले द्वारा जारी नहीं किया गया है किसके द्वारा किया गया है रमेज पोकरियाल जी के द्वारा किया गया है जो कि आपके सिख्षा मंत्री थे यह उपरवभ तो सभी हो नहीं सकता यहँ पर B वाला विकलप देखे इस प्रकाष से भी सिधा सीधा आपसे नहीं पूचा गया कि निपून भारत का अर्थ क्या होता है यहाँ पर इस प्रकास से भी प्रस्वन आपसे पूछा जा सकता है तो यदि आपको निपून भारत का अर्थ पता है तो directly आप लगा सकते हैं यहाँ पर बिल्कुल सही लिखा हुआ है यह पहला नहीं हो सकता तो B वाला विकल्प आपका सही होगा जो निपून का अर्थ होता है National Initiative for Profi CNC in Reading with Understanding and Numeracy होगा है इसका full form तो इस प्रकार से भी आपसे प्रशन पूछा जा सकता है तो भी वाला विकलप आपका बिल्कुल correct होगा चलिए अगला प्रशन आपका निपून का पूरा नाम क्या है इससे पहले क्या हुआ था घुमा फेला के प्रशन पूछा गया था यहाँ पर सीधे सीधे प्रशन पूछा गया है तो क्या है आपका निपून भारत का पूरा नाम सोरी निपून का पूरा नाम क्या है National Initiative वीडियो को पूछ कर लिजेगा अराम से पढ़ लिजेगा आंसर आपको देना है ना मैं यहाँ पर पूरा नाम बता दूँँगा आंसर आपको बता देता हूँ National Initiative for Professioncy in Reading with Understanding and Numeracy यह दो तीन बार में आपको बता चुका हो पहला विकल्प आप देखेंगे तो पहला वाला विकल्प ही आपका बिल्कुल करेक्ट होगा और यही निपून का पूरा नाम है यहाँ पर B, C, D, D तो तीनों ही गलत है चलिए अगला प्रशन है भारत निपून योजना का उद्देश क्या है नोकरी के अउसर उपलब्द कराना है क्या हमने इसके बारे में बात की नहीं की है ना नोकरी के अउसर उपलब्द कराने वाली तो बात ही नहीं की गई भारत निपून योजना में चात्रों को नोकरी क्या नोकरी दे रहा है भारत निपून योजना विकलपा आपका बिल्कुल सब्सक्राइब निपून भारत इसे के बारे में बात करता है तो D वाला विकलपा आपका बिल्कुल correct answer होगा अगला प्रशनी भारत निपून योजना का लक्ष क्या है अब यहाँ पर उद्देशी बताया है अब आपको यहाँ पर लक्ष बताना जल्दी से चार विकलपो को पढ़िए और आंसर दीजी भारत निपून योजना का लक्ष क्या है क्या great 4 के अंत तक मुल्भुष साक्षरता है बिल्कुल नहीं great 4 की हमने बात ही नहीं की कहीं great 4 आया ही नहीं है आगे बात करें तीसरे और चोथे वी BCD तीनों विकलपो को पढ़ लेते हैं फिले great 3 के अंत तक मुल्भुष साक्षरता और संख्या गंडणा का लक्ष रखा गया है ग्रेट पांच के अंतित्ता का मूलभूत साक्षरता और संख्यात्मक का लक्ष रखा गया है या फिर ग्रेट साथ के अंतित्ता का मूलभूत साक्षरता और मिसन का लक्ष रखा गया है तो यहाँ पर देखे चार विकल्पे हैं आपके सामने फटा फटा आंसर दे दीजे तो मैंने तो ना grade 5 की बात कही है और ना ही 7 की बात कही है किसकी बात कही है? grade 3, grade 3 का मतलब होता है कक्छा 3 कक्छा 3 तक याने कि 3 के अंतर तक आपको क्या करना है? तो बीवाला विकल्प क्या होगा? आपका बिल्कूल करेक्ट होगा आप एक सिक्छा के उसी के तोर पर आपको बताना है कि आपको ये करवाना है तो बीवाला विकल्प आपका बिल्कूल करेक्ट होगा भारत निपून योजना किस छेतर के लिए लागू की गई है? कमेंट से कीजिए सात्वे का अंसर क्या होगा देखे जो मैंने बताया है आपको ना वा सेना का जिक्र हुआ ना ही सेना छेतरी के लिए लागू की गई है ना ही क्रसी के लिए और ना ही उद्योगे की छेतरी के लिए किसके लिए की गई है सिक्षा छेत्रे के लिए गई है बच्चों के लिए की गई भारत नीपून योजना है तो तीसरा वाला विकल्प जो है वो बिलकुल करrekt होगा आठवा प्रसने भारत नीपून योजना का जो लक्शे है वो कब से कब तक रखा गया है तो मैंने सन भी आपको बताया है, फटा-फट बता दीजे कमेंट्स के माध्यम से, क्या 2022-2023, 2024-2026, 2026-2026, या फिर 26-68 से, जो लक्ष है कि जो बच्चा है कक्षा 3 तक जो उन्होंनों उद्देश्य बताया है, वो सारी चीजे बच्चों के इंदर आ जाने चाहिए, कब तक ये चीजे रखी गई, कब तक लक्ष हो रखा गया है, तो मैं थोड़ी देर पहले बताया था, कमेंट्स के माध्यम से फटा-फटा आपको आंसर देना है, तो ये बताया था, मैंने 2026-2026, याने कि तीसरा वाला बेलकुल correct answer होगा, यदि आप गलत भी आंसर देते हैं, तो याद हो तो है ना, योजना का जो कारिवयन है, कितने इस्तर पर किया गया है, कारी करने का जो इस्तर है, क्या 6 इस्तर बताये थे, मैंने 3 बताये थे, 5 बताये थे, फटा-फट आंसर दीजी इसका, क्या है नवे का, तो देखिए मैंने इस्तर कितने बताये थे, आपको 5 ब बताये थे, कौन-कौन से, राश्टी इस्तर, क्या बताया था पहले, राश्टी इस्तर, फिर आपका होगा, राज इस्तर, है ना, उसके बाद मैंने आपको क्या बताया था, राज इस्तर के बाद में जिला इस्तर बताया था, है ना, जिला इस्तर के बाद में आपको ब्लोक इसका काम होगा है तो कौन सा सही होगा आपका तीसरा वाला विकल पर बिलकुल करेक्ट होगा एक दो तीन चार पांच जो मैंने सिरिज रखी उसी के नुसार आपको याद रखना है जिससे की यहाँ पर पूछा गया है देखे निपून योजना के इस्तर कौन-कौन से हैं त काँ आपको आंसर बताना है राश्टी-राज-जिला- ब्लोग किस्कुल राश्ट्य-राज-जिला-ब्लोग फिरी शुक्ल शरलसा है अभी थोड़ी देर पहले मैंने आंसर बताया था दस नमबर लिखकर ये जो अपना क्रमांग के हैं दस है ना दस लिखकर आपको A, B, C, D में आंसर देना है कि कोन सा सही होगा चलिए ग्यारवा प्रशन आपका भारत निपून योजना का संचलन किस विभाग के द्वरा किया गया है तो इसके संचलन के बारे मैंने आपको बताया था सिक्षा मंत्रा लई है, परियावण विभाग है, संसाधन मंत्रा लई है आपके निपून भारत सिक्षा और साक्षरता विभाग है थोड़ी दर पहले ही मैंने इसके बारे में बताय था संचलन के बारे में किस विभाग के दोरा किया गया है जल्दी से कमेंट से के माध्यम से बताईए तो देखिए इसका सही आंसर होगा निपून भारत सिक्षा और साक्षरता मिसन जो सिक्षा मंत्राली द्वारा किसको काम सोपा है निपून भारत सिक्षा और साक्षरता विभाग के द्वारा ये किया गया संचलन है न तो आपका D वाला विखल पर सही हुआ सिक्षा मंत्राली यहाँ पर correct answer नहीं है कौन सा है डी वाला विकल्प आपका correct answer होगा चलिए अगला प्रश्णी भारत निपून योजना की निगरानी किस agency के द्वारा रखी गई है तो मैंने agency के बारे में भी आपको बताया था क्या वो ग्राम पंचात विवयक बताया था तैसल दाल विभाग जिला परिश्द या पिर नोडल एजनसी तो मैंने निगरानी के बारे में बताया था भाई कि भारत निपून योजना की निगरानी है वो नोडल एजनसी की द्वारा रखी जाएगी कौन सी नोडल एजनसी तो डी वाला विकल्प आपका correct होगा अगला प्रश्णी है इसकूल मोडल कितने महीने का रखा गया देकि इसकूल मोडल के बारे मैंने आपको बताया था कितने महीने का रखा गया है और किसके लिए रखा गया है इसके बारे में आगे आपको प्रश्ण बताऊंगा है ना तो दो महिने, तीन महिने, चार महिने, आफिल छे महिने, तो मेने के बताया था आपको, तीन महिने है ना, इस्कुल, माडल कितने महिने का रखा गया है, तीन महिने का रखा गया है, अगला प्रशनी, भारत, निपुन, योजना को कितने भागों में वाजित किया गया है, दे अगला प्रत्य इस्कल मोडल के दूरा किने मदत मिलेगी जो इसकल मोडल है जैसे कि मैंने आपको सुक्षा के डिवकец के बात की जा रही है इसकल माडल के दौरा किने मदत मिलेगी एब beside प्रकार की जाएगा तो राइट आंसर आपको क्या हुआ है यह पर तीसरे वाला होगा अगला प्रसुन है बच्चों का अकलन किस प्रकार किया जाएगा जो बच्चों का आकलन है वो किस प्रकार किया जाएगा भई केवल सिक्षकों के द्वरा किया जाएगा मुख्या ध्यापक के द्वरा किया जाएगा जिला धिकारी के द्वरा किया जाएगा या फिर विवन प्रकार की जो तकनीकी होती हैं, उसका उपयोग करके किया जाएगा, तो यहाँ पर जो फूर्थ वाला विकल्प है, वो आपका correct होगा है, डी वाला विकल्प, चली, अगला प्रशनी भारत निपुन योजना का लाब यहाँ पर आपसे पूछागा है, क्या लाब होगा, अटाक से अंसर दीजे सतरगा क्या होगा, तो तीसरा वाला विकल्प है आपका correct होगा, अगला प्रशनी है कि भारत निपुन योजना की मुख्य विसेश्टा क्या है, यहाँ पर मुख्य विसेश्टा पूछी गई है, क्या तीन से नो वर्स के बच्चों की सीखने की जरूरत को पूरा करना है, क्या 4 से 9 वर्स, 6 से 9 वर्स, 5 से 9 वर्स, तो यहाँ पर क्या correct answer होगा, मैंने आपको बताया था, शुरू में ही है न, किसका मुख्य विसेश्टा क्या है, किसकी जरूरत को पूरा करेगी, बच्चों को सीखने की, तो यह करेगी, पहले answer दे आंसर दे दीजेगा, right answer होगा आपका यहाँ पर, पहला वाला 3 से 9 वर्स, तो यहाँ पर देखें, 3 की जगा यदि 3 से 9 नहीं आता, तो आपको 4 से 9 लगाना है, 4 से 9 नहीं आता, तो 6 से 9 लगा सकते हैं, लेकिन यहाँ पर 3 से 9 दिया हुआ, तो correct answer क्या होगा, आपका पहला वाला 3 से 9 वर्स के बच्चों की सीखने की जरुरुत को पूरा करना, यह भारत निपून योगिता की मुख्य विशस्ता होगी, चल, भारत निपून योजना को दिसा निर्देश करने के लिए किन की भूमी का महत्तपून है, यहाँ पर देखें, दिसा निर्देश के बार परामर्श करना होगा, चार विकल्पे है, 19 लिखिए और आंसर दीजिए, A, B, C या फिर D, दीखें, यहाँ पर सही आंसर होगा आपका भागिदार और विश्यसग्यों के साथ परामर्श, यहाँ पर भागिदार से मतलब क्या है, जो वहाँ के टीचर से हैं, जो प्रिंसि यहाँ पर देखें, भारत निपून योजना को लागू करने में किसकी भूमी का महत्वपून होगी, यहाँ पर देखें, भारत निपून योजना को लागू करने के लिए पूछा गया है, कि जिलादिकारी की होगी, तैसलदार की होगी, अभी भावकों की होगी, या फिर तेसलदार के बारे में हमने बात की ना ही अभी भावकों के बारे में बात की सिख्छक और बच्चों के बारे में बात की तो यहाँ पर देखिए जो महत्रपूर्ण भूमिका होगी वो किसकी होगी सिख्छकों की होगी करेक्टर अंसर आपका डिवाला होगा है ना अब देखिए यहां पर जो 20 प्रशन है वह आपके इंपोटेंट प्रशन रखे गए थे अब जो 22-23 में आपके एक्जाम हुई थी इसी में निपून भारत से प्रशन पूछे गए थे तो इसमें देखिए पहले ही प्रशन आपसे पूछा गया है और यह मैं नपी 2020 में भी आपको बता चुका हूँ इस प्रशन के बारे में यदि वो वीडियो आपने नहीं देखा है देख लिजेगा सारी जानकर यह आपको वहां पर मिल जाई देखिए यहां पर प्रशन पूछा गया है राजिश्टी सिक्षा निटि 2020 के इस लक्च HERE को हंसर करने के लिए सिक्षा मंतराले भार्य सरकार ने नामक परillarणर मिम्र्णा आरंब कार क्ष़ा गया क्या निश्डा की गई है क्या निपुन भारत की गई है क्या अफलन की गई है दिक्षा की गई है तो यहां पर देखि के कोई आपको अलग-अलग सेक्षन नहीं बने होंगे है ना तो आपको पता होना चाहिए कौन सा मिसन है कौन सा परियोजना है तो निपून भारत है ना तो यह विवाला विकलप आपका करेक्ट होगा यह आपके 2022-23 में पूछा गया प्रशन है अगला आपसे प्रशन यह अपर गनिती कोषन होते हैं उसमें अवलोकन करना भी आपका होगा दश्टिकरन होगा संप्रिशन होगा और अमूर्थ विचार होगा अमूर्थ नहीं आपर अमूर्थ विचार होगा है ना तो निपून भारत दस्तावेस के नुसार ये आपकी जो पांचों चीजें ही ये करक्ट होगी गनिती कोसल के लिए ये महत्पून है तो भी वाला जो विकलप हो आपका सही होगा चली अगला प्रस्न है यहाँ पर देखे सीधे सीधे पूछा गया है आपका कि जो निपून है उसका मुख्य के अंदर किस पर है यहाँ पूछा गया है सीधा सीधा कि पठन वाचन लेखन सरवन और संख्या बोध पर है पठन और लेखन पर है पठन लेखन और अंक गनित पर है अफिर समझ के साथ पठन और संख्या बोध पर है तो इसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं यह किस मुख्य के अंदर पर है तो इस समझ के साथ पठन और संख् करेक्ट होगा, अब हम अगले और अंतिम प्रस्ण की और बढ़ेंगे और ये आप से पूछा गया है, देखें प्रस्ण इस प्रकार से सीठेट इकजाम में पूछे जाते हैं, लेकिन यहाँ पर सीधे सीधे पूछा गया है, निपून भारत का पूरो नाम है न, यहाँ पर स सिख्षा निती 2020 के अंतरगात भारती सिख्षा मंतरा द्वारा निपुन भारत रियोजना की सुरुवात की गई थी जो प्रतिक छात्र में अधारबुद संख्यात्मक्ता एवं साक्षरता को सुनिशित करती है तो यहां पर निपुन भारत का पूरा नाम पूछा गया है ना पहला विकल्प ही आपका सही होगा नेशनल इनिशेटिव फोर प्रोफिशेंसी एन रिडिंग विद अंडर इस्टेंडिंग एन निउमेरेसी यह आपका निपुन का पूरा नाम है ना तो पहला वाला विकल्प आपको बिलकुल करेक्ट होगा तो यह 24 प्रशन थे इनको स आपको लाइक करना है चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है जल्द ही दोस्तों के नए वीडियो को साथ मिलेंगे जब तक के लिए धन्यवाद